Hello friend, welcome back to my channel Tech Surjit. तो फाइनली फ्रेंड आ गए हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तो फ्रेंड आज का वीडियो होगा अपने फोटो को ड्राइव में कैसे रखेंगे। फ्रेंड देखिए, बहुत सारे होता है, आप मोबाइल बदलते हैं या आपका मोबाइल रीसेट करना होता है या आपका मोबाइल चोरी हो जाता है, तो इस परिस्थिति में आपका जो भी फोटो प्रोफाइल, जो भी डॉक्यूमेंट जो ज़रूरी होता है, कोई भी फोटो डॉक्यूमेंट वीडियो कोई भी होता है, बहुत ज़रूरी होता है, तो गुम हो जाता है, आपका डाटा लॉस हो जाता है। तो ऐसे में फ्रेंड आप क्या करेंगे, आप कोई भी इंपॉर्टेंट डाटा हो या वीडियो हो, कोई भी फाइल हो, अपने जीमेल पे कैसे रखेंगे ड्राइव पे, कि जो कि आपका मोबाइल कोई चोरी भी कर लेता है या अपना मोबाइल चेंज भी करते हैं, तो उस जीमेल आईडी को लॉगिन करके अपना सभी डाटा को वापस पा सकते हैं। फ्रेंड इस वीडियो में टोटल जानकारी देंगे फ्रेंड, तो मेरे वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिए, टोटल जानकारी इस वीडियो में समझा देंगे आपको स्टेप बाय स्टेप। देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने मोबाइल को ओपन करना है। देखिए सबसे पहले अपने ड्राइव को ओपन कर लेना है फ्रेंड। ड्राइव को ओपन करने के बाद देखिए कुछ ऐसा इंटरफेस आ रहा है, यहाँ पे प्लस का आइकन दिखा रहा है, इस पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद देखिए फ्रेंड, आपको फोल्डर कोई हो, आपका फोल्डर जिसमें आप कोई भी डॉक्यूमेंट रखे हो फोल्डर में, तो फोल्डर अपलोड करना चाहते हो पूरा फोल्डर, तो फोल्डर पे क्लिक करेंगे और अपना फोल्डर के नाम बनाकर उस पर आप, जैसे मैं मान लीजिए कोई भी नाम बनाएं और अपने फोल्डर बनाकर उसमें कोई भी डॉक्यूमेंट रखना चाहते हैं, तो ऐसे इसको अपलोड पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जो भी आपका फोटो या कुछ भी हो, आप इस, इस पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद देखिए मेरा अपलोडिंग सक्सेसफुल हो रहा है। देखिए मेरा अपलोडिंग प्रक्रिया चालू हो गया है फ्रेंड। अब आपको बता देते हैं, आप बिना फोल्डर के बनाना चाहते हैं कि डायरेक्ट अपने ड्राइव में रखना चाहते हो, तो ये देखिए मेरा खुल गया, मेरा ड्राइव खुल गया, ठीक है। खुलने के बाद देखिए प्लस के आइकन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे अपलोड पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो भी हम जो भी हमें फोटो ड्राइव पे रखना हो तो फोटो पे सिलेक्ट कर सिलेक्ट करेंगे और सिलेक्ट करने के बाद देखिए अपलोडिंग चालू हो गया है फ्रेंड। तो ऐसे ही जो भी जितना भी आपको फोटो या कुछ भी रखना हो आप इस पे सिलेक्ट करके अपने ड्राइव पे रख सकते हैं। और आप दूसरे के फ़ोन में भी देखना चाहते हैं फ्रेंड, तो जिस ईमेल आईडी अपने रखेंगे ड्राइव में, जिस ईमेल आईडी से बना होगा आपका ड्राइव, तो उस ईमेल आईडी को दूसरे के फ़ोन में ड्राइव में लॉगिन करिएगा तो आपका सारा डाटा वहां पे दिखाई दे देगा फ्रेंड। तो ये जानकारी कैसा लगा, अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए वीडियो को, और चैनल पहली बार आए हैं तो चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि बहुत से अच्छे अच्छे टिप्स एवं ट्रिक आपको लाते रहते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।